Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे The Handmaid's Tale. इस नॉवल को लिखा है great Canadian writer Margaret Atwood ने एंड इसे 1985 में पब्लिश किया गया था। एटवुड एक पोएट एंड लिटरेरी क्रिटिक भी हैं। उनके वर्क्स में हमें फेमिनिस्ट वैल्यूज़ देखने को मिलती हैं एंड वो एक इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट भी हैं। वो मेनली अपने speculative and historical fiction genre के लिए जानी जाती हैं एंड ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं। और हमारी जो आज की नॉवल है handmaid's tale, ये एक डिस्टोपियन फिक्शन है। अगर आपको Utopian & Dystopian fiction में डिफरेंस नहीं पता है तो मैं अपनी एक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डालूंगी, उसे चेक कर लेना। तो ये एक फ्यूचरिस्टिक नॉवल है, यानी कि इसकी सेटिंग फ्यूचर की है। ईयर कौन सा है ये हमें क्लियरली नहीं बताया हुआ। तो उस ईयर में क्या होगा कि यूनाइटेड स्टेट्स को इंग्लैंड कैप्चर कर लेगा एंड उसे एक न्यू नेम दे देगा, द रिपब्लिक ऑफ गिलियड। ये एक फंडामेंटलिस्ट रजीम होगा जिसमें कि विमेन के सभी राइट्स, उनकी लिबर्टी को उनसे छीन लिया जाएगा एंड उन्हें थ्री क्लासेस में डिवाइड किया जाएगा। फर्स्ट क्लास में आएंगी कमांडर्स की वाइफ्स, सेकंड होंगी house keeping Marthas and third class होगी हैंडमेड्स की। इस टाइम इन्वायरमेंट बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो चुका होगा एंड वुमेन का फर्टिलिटी रेट डिक्लाइन हो चुका होगा। तो कुछ फर्टाइल वुमेन को एनस्लेव किया जाएगा ताकि वो रूलिंग क्लास के मैन के लिए बच्चे पैदा कर सकें। और इस नॉवल की प्रोटैगनिस्ट ऑफ्रेड उन हैंडमेड्स में से ही एक है जो कि अपनी स्टोरी हमें बताती है। इस प्रोटैगनिस्ट का रियल नेम हमें नहीं पता, उसे बस ऑफ्रेड नाम दिया गया है। हर एक हैंडमेड को ऑफ नाम दिया जाता था एंड पीछे उसके कमांडर का नाम लगता था। इसके कमांडर का नेम था फ्रेड, तो इसीलिए इसे ऑफ्रेड कहा गया। ऑफ्रेड बताती है कि गिलियड के इस्टेब्लिश होने से पहले वो एक यूनिवर्सिटी में स्टडी किया करती थी एंड उसकी मदर एक फेमिनिस्ट थी। उसकी एक क्लोज फ्रेंड भी थी, उसका नाम था मोयरा। ऑफ्रेड एक मैरिड मैन के साथ रिलेशनशिप में आ गई थी, उसका नाम था ल्यूक। फिर उन दोनों ने मैरिज कर ली थी एंड उन्हें एक डॉटर भी हुई थी। फिर एक दिन वहाँ पे मिलिट्री कूप हुआ, यानी कि तख्ता पलट, एंड वहाँ के प्रेसिडेंट को मार दिया गया, मोस्ट ऑफ द लेजिस्लेटर्स का भी मर्डर कर दिया गया एंड उस कंट्री को एक न्यू नाम दे दिया गया, द रिपब्लिक ऑफ गिलियड। जो न्यू गवर्नमेंट थी वो क्लेम करती थी कि ये एक थ्योरेटिक रिजीम है, यानी कि इस गवर्नमेंट को रिलीजन के अकॉर्डिंग चलाया जाएगा। अब एक दिन ऑफ्रेड को पता चलता है कि उसे उसकी जॉब से निकाल दिया गया क्योंकि न्यू गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग वुमेन को काम करने की परमिशन नहीं थी। उनके सभी बैंक अकाउंट्स फ्रीज़ कर दिए गए एंड उनकी प्रॉपर्टीज़ को सीज़ कर लिया गया। तो वो अपने हस्बैंड एंड अपनी डॉटर के साथ कनाडा को भागने की कोशिश करती है। हाउएवर पुलिस उसे पकड़ लेती है एंड उसे उसकी फैमिली से अलग कर देती है।
उसके बाद उसे ड्यूक एंड अपनी डॉटर का कहीं भी पता नहीं चल पाता कि वो कहाँ है कहाँ नहीं, क्योंकि उन्हें एक री एजुकेशन सेंटर में डाल दिया जाता है जहाँ पे उन्हें हैंडमेड्स बनने की ट्रेनिंग दी जाती है दूसरी औरतों के साथ। इस सेंटर का नाम है रेड सेंटर एंड इसे सुपरवाइज करती है आंट लिडिया। उसका काम है दूसरी वीमेन को ये बताना कि जैसे अथॉरिटीज़ कहती हैं उस अकॉर्डिंग करते जाओ, सबमिसिव बने रहो और यही उनके लिए बेनिफिशियल होगा। कुछ तो वुमेन वहाँ पे जेनाइन जैसी होती हैं जो कि उनकी बात मानते हुए कमांडर्स के बच्चों को जन्म देती हैं, और कुछ मोयरा जैसी होती हैं जो कि उनकी बात नहीं मानती और वहाँ से बचकर भाग जाती हैं। उनकी सीक्रेट पुलिस को द आइज़ कहा जाता था, जो कि ये ध्यान रखती थी कि सभी लोग वहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर रहे हैं एंड अगर उनमें से कोई नहीं मानता था तो उन्हें कॉलोनीज़ में पनिश करने के लिए भेज दिया जाता था। तो अब ऑफ्रेड की इंडोक्ट्रीनेशन के बाद उसे कमांडर फ्रेड के घर में भेज दिया जाता है एंड ड्यूटी असाइन की जाती है कि वो उसके बच्चे को जन्म देगी। कमांडर की वाइफ है सेरेना जॉय, जो कि एक हिम सिंगर रही है। अब एक दिन ऑफ्रेड एक दूसरी हैंडमेड ऑफ ग्लेन के साथ मार्केट जाती है कुछ ग्रॉसरीज लेने के लिए एंड वहाँ पे वो देखती हैं कि एक वॉल पे रेबल्स की डेड बॉडीज़ को डिस्प्ले किया हुआ था लोगों में फियर क्रिएट करने के लिए कि अगर कोई अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट जाएगा तो उनके साथ भी ऐसा ही होगा। आगे ऑफ्रेड बताती है कि उसे डॉक्टर के पास भी रेगुलर चेकअप के लिए जाना पड़ता था और एक दिन डॉक्टर उसे कहता है कि वो उसके साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व होकर प्रेग्नेंट हो सकती है क्योंकि कमांडर तो इनफर्टाइल है, लेकिन वो उसकी इस बात से डर जाती है एंड उसे मना कर देती है। इसके बाद जब वो घर पहुंचती है तो देखती है कि कमांडर बाइबल में से कुछ सरमन्स रीड कर रहा होता है एंड इसके बाद एक सेरेमनी परफॉर्म की जानी थी जिसके अकॉर्डिंग कमांडर उसके साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाएगा एंड उसकी वाइफ भी वहाँ पे प्रेजेंट होगी। इस सेरेमनी के बाद कमांडर ऑफ्रेड को लेकर थोड़ा पैशनेट हो जाता है एंड अपने सर्वेंट निक से कहता है कि ऑफ्रेड को जाकर कहे कि उससे मिले। वो उसे अपनी लाइब्रेरी में मिलता है, ऑल्दो वहाँ पे विमेन का आना जाना मना है क्योंकि उन्हें लिखने और पढ़ने की मनाही होती है। और वो उसके साथ स्क्रैबल भी खेलता है जो कि एक तरह की वर्ड गेम होती है। तो ये सब चीज़ें विमेन के लिए प्रोहिबिटेड थी, लेकिन वो उसके साथ कर रहा था। वो उसके साथ बहुत सारी बातें भी शेयर करता है कि उसका उसकी वाइफ के साथ रिलेशनशिप भी कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है। वो उसे एल्यूरिंग ड्रेसेस गिफ्ट करता है एंड उसे एक ब्रोथल में लेके जाता है जिसका नाम होता है जेजेबल। वहाँ पे उसे मोयरा भी प्रोस्टिट्यूट के तौर पे काम करती हुई मिलती है एंड वो उसे कहती है कि जो भी विमेन अथॉरिटीज़ की बात नहीं मानती उसे यहाँ पे भेज दिया जाता है एज अ पनिशमेंट। अब कुछ दिनों बाद उसे ऑफग्लैन से पता चलता है कि वो मे डे की मेंबर है। मे डे एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि गिलियड को ओवरथ्रो करने के लिए काम करती है सीक्रेटली।
अब एक दिन कमांडर की वाइफ सेरेना जॉय को ये पता चल जाता है कि ऑफरेड का उसके हस्बैंड के साथ एक इलिसिट अफेयर है एंड उसका हस्बैंड इनफर्टाइल है। तो वो ऑफरेड को कहती है कि निक के साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व होकर प्रेग्नेंट होकर वो बच्चा उन्हें दे दें और इसके बदले में वो ऑफरेड को उसकी डॉटर की इंफॉर्मेशन देगी। और वो उसे उसकी डॉटर की पिक्चर भी दिखाती है। ऑफरेड हैरान हो जाती है कि कैसे उसे उसकी डॉटर से दूर रखा गया। तो उनके कहने के अकॉर्डिंग वो निक के साथ इंटीमेट हो जाती है एंड इन मोमेंट्स को वो काफ़ी इंजॉय करती है एंड ऐसे वो दोनों एक रिलेशनशिप में आ जाते हैं। वो उसके साथ काफ़ी क्लोज़ फील करती है, इसीलिए वो अपने पास्ट के बारे में भी उसे बहुत कुछ बता देती है और लास्ट में उसे ऐसे भी लगता है कि वो अब प्रेग्नेंट भी है। जब सेरेना को ऑफरेड एंड उसके हस्बैंड के अफेयर के बारे में पता चलता है तो वो उसे पनिश करने के लिए पहले ही सोच लेती है एंड उसे उसके रूम में बंद कर देती है। थोड़ी देर बाद बाहर एक ब्लैक वैन आती है एंड कुछ ऑफिशियल्स आते हैं ऑफरेड को लेने के लिए। निक तो कहता है कि ये मे डे के मेंबर्स हैं एंड ये उसे एक सेफ़ जगह पे पहुंचाने के लिए आए हैं, लेकिन हमें ये क्लियरली नहीं बताया हुआ कि ये द आइज़ के मेंबर्स हैं जो कि सेरेना ने भेजे हैं उसे अरेस्ट करने के लिए, या फिर ये सच में मे डे रेसिस्टेंस के मेंबर्स हैं जो कि निक ने भेजे हैं उसकी एस्केप के लिए। ऑफरेड उसमें बैठ जाती है, लेकिन ये अनसर्टेन है कि ये रास्ता उसे फ्रीडम की तरफ लेके जाएगा या फिर प्रिजन में। और ये नॉवल एक मेटाफिक्शनल एपिलॉग के साथ ख़त्म होती है जिसमें कि ये बताया गया है कि ईयर 2195 में एक हिस्टोरिकल कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें कि एक स्पीकर बताता है कि ऑफरेड ने अपनी लाइफ के बारे में जो अकाउंट लिखा है उसे कैसेट्स टेप्स में रिकॉर्ड किया गया एंड फिर हिस्टोरियंस ने इसे स्टडी किया एंड इस पीरियड को नाम दिया गया द गिलियड पीरियड।